हमारा राहो केतु का वीडियो जो लाइव है यूटुब में लोट अफ फैमिली फ्रेम सब्सक्राइबर पूछ रहे हैं राहो केतु का ट्रांजिट जो 2023, 2024 और 2025 में रही सब एसेंडेंस के लिए कैसा होगा एक जेनरलाइस प्रेडिक्शन चाहिए यह ओवराल प्रेडिक्शन चाहिए आपको आप डेस्क्रिप्शन और लिंक देख सेकते हैं हमेशा कोश्चिन आता है कहां से देखेंगे लगन शे देखें चंद्र से देखें सूरिय से देखे रही हमेशा लगन देखने से दो घंटे का होता है और जब हमारे टीम से संपर्क करते हैं हम नक्षत्र उपनक्षत्र में जाके मिनिट्स और शेकेंड्स का देखते हैं और पूरा डीटेल ट्रिनिंग अनलेशिश करके आपको उपाय, solutions, remedy, सब कुछ देते हैं और description और links में हम डाल देंगे आज हम धनू लगना के लिए बात कर रहा हैं बाकी सब लगना के लिए हो गया है सिर्फ धनू लगना पेंडिंग है और मेश लगना पेंडिंग है यह 7 billion population के लिए यह आपका चार्ट नहीं है, यह मेरा चार्ट नहीं है यह आपका दोस्तों का यह family का चार्ट नहीं है यह पूरा 7 billion population में से जितने भी धनू लगना हैं उनके लिए overall predictions है आपका राहू, आपका गुरू कहां पे प्लेस्ट है, राहू आ रहे हैं रेवती नक्षत्र में बुद्ध कहां पे प्लेस्ट है, वो placement important होता है दशा, महादशा, अंतरदशा important होता है आपका लगन चार्ट, नवामशा चार्ट, गोचर, केपी चार्ट, भाबचा लिए रहे, नक्षत्र, उपनक्षत्र, कस्पल्श बलॉट वो बहुत important होता है, जो calculation करते हैं अस्टवर्ग और भी नस्टवर्ग में तो आपको प्लेश्मेंट्स देखना होगा, but from the overall predictions राहू और केतू, 4th और 10th house में धनू लगने के लिए आ रहे हैं राहू जब 4th house में आते हैं और desire बढ़ा देते हैं, vehicles खरीद रहा है, property खरीद रहा है, you know, गाड़ी, बंगला, पर ये desire से आपको बचना है because ये जैसे flash of pan आता है, वो जाएगा भी, right, वो आपको hero से zero बना सकता है, और zero से hero, तो आपको जो जरूरत हैं, वो आप लगाएंगे, आप ना की blindly खरीदेंगे और यदि आपका प्रहश्पती राहू और बुद्ध का महादशा ये तो 101 परसंट दिखाई देगा, right, और जैसे ये कोण से भी वीडियो में नहीं बोला होगा, I think YouTube के चैनल में राहू आरे हैं, श्पाइश लगन में, right, तो आपको spiritual भी देंगे, isolation भी देंगे, पर जब यहाँ पर आते हैं, आपका first house भी impact होगा, overall health भी impact होगा, आपका health नहीं होगा, तो घरवालों का होगा, पर आपको, you know, either bida होगा, या pleasure मिलेगा, right, health बुरा है तो अच्छा हो जाएगा, और अच्छा है तो बुरा हो सकता है, right, अभी हम केतु का transit देखेंगे, केतु आ रह केतु के साथ कौन बैठा है, conjunction, placement, aspects देखना होगा, केतु का महादशा, बुद के घर में आ रहे, बुद का महादशा, चित्रा नक्षत्र में आ रहे, मंगल का महादशा, अंतरदशा, प्रतिय अंतरदशा, effect करेगा, वो केतु आप यदि already spiritual है, already भगवान के करीब है, isolation में ह वो आपको आपका जंडा दुनिया में पहराएगा, आपके नाम का जयजयगार होगा, पर यदि already materialistic में है, आपको मार भी पढ़ सकती है, और आप इसलिए spiritual awakening कीजिए, astrology को use कीजिए, सबसे बड़ा remedy एक ये वीडियो में मैं दे रहा हूँ, जैसे जैसे मेरे astrology का channel देते है, वीडियो देते हैं, learn कीजिए, जितना हो सके, हमारा courses भी live है, आप courses पर enroll कर सकते हैं, वो professional courses है, one time cost है, life beginning, changing, life changing आपका होगा, consultation लीजिए, description, links दिया गया है, personalize अपने लिए नहीं है, अपने family के लिए सब के लिए लिए लीजिए, 2023, 2024, 2025 के लिए रेडी कर देंगे, दो साल के लिए, राहू केतु का ट्रेंजिक जो, दूसरों लोगों को तकलीब देगा, आपको बुलंदी के सिखाट में पहुंचाएगा, फिर मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में तब तक भी राम देते हैं, जै भारा, जै जोतिस, जै आस्ट्रलोजी और मैंने जैसे promise किया है, नेक्स्ट आम में इस लगने के लिए वीडियो करेंगे.